स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो science Thursday में। आज हम लोग बात करेंगे combined charging system number two के बारे में। तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले बात समझते हैं कि समस्या क्या है, क्योंकि मैंने अभी जब ईवी के बारे में बात बनाया था, यानी टू व्हीलर स्कूटी सब जो बहुत आने लगा है मार्केट में, उसमें मैंने एक बहुत बड़ा Problem पे फोकस किया था कि हमारे पास अभी कोई ऐसा स्टैंडर्ड नहीं है जो पूरे भारत पे लागू होता है। तो ये बहुत सीरियस समस्या है, क्योंकि ये ज़रूरत है। क्योंकि आपको अगर मैं सिंप्लीफाई करना चाहता हूँ, इमेजिन कीजिए जैसे ये पेट्रोल पंप है, इस तरह का वो जो मतलब ये समझिए नोज़ल है, ये नहीं होता तो कैसे काम चलता? नहीं होता। किसी का नोज़ल बड़ा होता है, किसी का छोटा होता है, किसी का किसी में फिट होता है, किसी का किसी में नहीं फिट होता, तो आप लटक जाते। और इस पर लॉ बनाया गया कि इसको एक ही स्टैंडर्ड करेंगे, हर कंपनी हर जगह पे, ऑलमोस्ट समझिए पूरी दुनिया में यही इस्तेमाल होता है। एंगल भी सेम किया जाता है, डायमीटर भी सेम रहता है, तो इसी कारण से आप कहीं पे भी तेल भर सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बिना इसके मतलब समझिए फ्यूल वाली गाड़ी उतनी चलती ही नहीं। इलेक्ट्रिक के साथ अभी वैसा नहीं हुआ, क्योंकि इलेक्ट्रिक की दुनिया में बहुत ज़्यादा चार्जिंग स्टैंडर्ड्स हैं। जैसे आपका सी CCS यानी कंबाइंड चार्ज स्टैंडर्ड वन जो अमेरिका में इस्तेमाल होता है, फिर CCS 2 है जो कंबाइंड चार्ज स्टैंडर्ड टू जो कि ज़्यादा बेटर है, वो यूरोप में इस्तेमाल होता है, इंडिया में भी इस्तेमाल किया जा रहा है। फिर आपका हो गया चैडमो। चैडमो समझिए पहले सब लोग कोशिश कर रहे थे कि चैडमो dc fast charging का स्टैंडर्ड बन जाए सक्सेसफुल, लेकिन वो फेल हो गया। फिर बहुत सारे और हैं, चाइना का अपना स्पेसिफिक मॉडल है, टेस्ला का अपना हुआ है, बहुत कंपनी का ब्ला ब्ला ब्ला, बहुत सारा टाइप वन AC charger है, बहुत सारा है। तो ये कोई किसी के साथ काम नहीं करता है। तो इस कारण यही हो रहा है कि आप कहीं पे भी चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बना सकते, चाह के भी नहीं बना सकते, क्योंकि यही सब में आपका बैंड बच जाएगी। आप चाह भी रहे हो, जैसे कि मान लिया आपका, आप अपना शहर को डेवलप करना चाह रहे हो, वहाँ पार्किंग स्पॉट्स है, आप चाह रहे हो यार पार्किंग स्पॉट में हम डाल देते हैं EV charging स्पॉट्स ताकि लोग ईवी को यूज़ कर सकें, क्योंकि सबका मेन डर क्या होता है कि चार्ज खत्म हो गया तो अगर हर पार्किंग स्पॉट पर जहाँ वो पार्क करके रखेंगे वहाँ पर भी चार्ज हो जाता है, धीरे धीरे ही होता है, तो भी तो काम खत्म हो जाएगा। तो वही समझिए ईवी अडॉप्शन फेल हो जाएगा अगर ढंग का चार्जिंग ये मतलब समझिए स्टैंडर्डाइजेशन नहीं है। तो यूरोप ये बात समझ गया, इसीलिए सीधा बोल दिया भैया सी सी एस टू शांति से इस्तेमाल करो। इसीलिए टेस्ला जो वहाँ बेचे जाते हैं उसमें भी सी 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 एस टू रहता है, उनका जो कस्टम है वो नहीं लॉन्च करते हैं। यूरोप में उनको देना ही है सी सी एस टू, और हर कंपनी अब धीरे धीरे सी सी एस टू की तरफ जा रही है। जैसे एग्जांपल है टाटा ने भी सी सी एस टू को अपना लिया है और महिंद्रा भी सी सी एस टू को इस्तेमाल कर रहा है। डी सी में वो अटका हुआ है क्योंकि पुराने मॉडल्स में उन्होंने चैडमो में खर्च कर दिए थे, तो चैडमो अभी भी आपको मिल सकता है मार्केट में, लेकिन ए सी के डिपार्टमेंट में वो सी सी एस टू में कूद चुके हैं। तो ये समस्या बहुत बड़ी बात है क्योंकि ईवी बिना इसके फेल हो जाएगा। और स्कूटी के बारे में तो स्टार्ट भी मत कराइए, सब लोग अपना जो एकदम लूज मोशन करके रख दिए हैं वो बहुत बहुत बुरा है। तो यहाँ पे समझते हैं एसी का लेवल्स होते हैं। तो एसी चार्जिंग का लेवल वन होता है, एक तो होता है जो आपको शांति से अडाप्टर दे दीजिएगा, गाड़ी में इमरजेंसी के तौर पर रखे रही है। अब बात है कि यहाँ पे लेवल वन का सिंपल मतलब एक फेस करंट दिया जाता है और वो जनरली इतना कम रखा जाता है, कारण यह है कि वो कहीं पे भी इमरजेंसी, आप गांव में फंसे हैं, किसी का भी प्लग में लगा के चार्ज कर लीजिए, जनरली वो टेन एम्प्स तक भी नहीं जाएगा, या अगर हो सकता है तो आपको स्विच दे देगा कि भैया आप पाँच एम्प ड्रॉ करो, जो कि सेफ होता है हर हालत में। अगर पाँच एम्प में आपका प्लग पिघल रहा है या कुछ गड़बड़ हो रहा है, यानी घोटाला इलेक्ट्रिकल वाले ने किया है, अगर मतलब आप सेटिंग बढ़ा देते हो दस एम्प का कर दो, तब फ्रिज या एसी वाला जो प्लग है उसमें लगाना होगा। तो ये हुआ AC Level 1 एक फेज़ वाला। फिर लेवल 2 होता है जो मल्टी फेज़ होता है। मल्टी फेज़ इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यूएस के केस में मल्टी फेज़ का मतलब होता है दो, यूरोप के केस में मतलब होता है तीन, मतलब इंडिया में भी तो तीन ही फेज़ है। तो ये समझिए। और इसमें किलोवाट कितना डाल सकते हैं, आपकी गाड़ी में कितना किलोवाट जाएगा ये डिसाइड होता है आपके गाड़ी में जो चार्जर लगाया हुआ है। गाड़ी में इस तरह के चार्जर्स होते हैं और ये चार्जर जो है डिसाइड करता है कितना होता है। और रहा बात कि अगर आपका बैटरी बैंक है मान लीजिए दस किलोवाट का, ज़रूरी नहीं है कि उसमें चार्जर जो दिया हो वो दस किलोवाट का हो, चार्जर हो सकता है पाँच का हो या प्रैक्टिकली बात करें तीन का होगा। तो ऐसा क्यों? बात है कि चार्जर जो है एक तरह का डेड वेट हो जाता है, मतलब एक फालतू का वजन आप कैरी कर रहे हो, आपको गाड़ी चलाने में इसका कोई फ़ायदा होता नहीं, इसलिए इसे कोई नहीं रखना चाहता है। तो यही समझिए। तो अब रहा बात कितना स्पीड से चार्ज होगा, ये डिसाइड करता है कि दोनों में से कम क्या है, यानी कि आपका जो प्लग है वो यही होता है। ये काफ़ी लोग कोशिश कर रहे हैं ओपन स्टैंडर्ड बनाने का, चाहे आप घर में ही बना लो, क्योंकि ये सब चार्जर में कंपनी ज़रूरत से ज़्यादा चार्ज करे, जबकि इसमें कुछ भी ऐसा फैंसी इलेक्ट्रॉनिक्स नहीं है और सिर्फ एक कॉन्टैक्टर है। कॉन्टैक्टर का दाम उतना नहीं होता जितना ये लोग मतलब लेवल 2 चार्जिंग के लिए या लेवल 1 चार्जिंग के लिए डिमांड करते हैं। और ये जो इलेक्ट्रॉनिक्स है उसका सिर्फ एक काम है बताना कि भैया प्लग का एम्प रेटिंग क्या है, यानी कि कितना एम्प ड्रॉ होगा वो चार्ज का चार्ज कंट्रोलर डिसाइड करता है, यानी कि जो चार्जर है वो डिसाइड करता है कितना एम्प हम खींचेंगे। लेकिन इसे बताया कैसे जाए कि भैया कितना एम्प खींचना है, तो इसमें आ, मतलब डेटा पिन जो है, डेटा पिन बताता है कि देखो भैया तुमको कितना चाहिए, वो बोल देता है बीस चाहिए हमको। वो प्लग से पूछेगा प्लग क्या तुम बीस दे सकते हो, प्लग बोला नहीं भैया हम सिक्सटीन एम्स वाले प्लग हैं, हमको उससे ज़्यादा मत खींचिए, तो सिक्सटीन पे सेट कर दिया जाएगा जो भी कम है। अगर मान लीजिए प्लग बनाया गया सिक्सटीन एम्स का और उसमें आप ड्रॉ कर रहे हो थ्री एम्प, तो ज़बरदस्ती का बाकी एम्प थोड़ी घुस जाएगा। जैसे आप प्लग लगाते हो सिक्सटीन एम्प का प्लग लगाते हो, उसमें आप जितना ड्रॉ कर रहे हो उतना ही ना पावर निकलेगा। तो ये वही समझिए, इसका काम सिर्फ ये बताना था कि कितना हमारा अपर लिमिट है, वो उससे ज़्यादा वो कुछ नहीं करेगा, सिर्फ गाड़ी को ये बता देगा देखो भैया हमारा टेन एम्स है, हमसे ज़्यादा उससे ज़्यादा मत ड्रॉ करो, या हमारा फाइव एम्स है उससे ज़्यादा ड्रॉ मत करो, उससे ज़्यादा वो कुछ नहीं करता। सिर्फ डेटा पिन में वो अलग से सिग्नल भेजता और रिले रखता है कि अगर मतलब मान लीजिए गाड़ी किसी कारण से फॉल्ट मार रहा है और ज़रूरत से ज़्यादा ड्रॉ कर रहा है वो डिस्कनेक्ट कर देगा। किसी कारण से मतलब ये हो रहा है कि अर्थिंग की फॉल्ट आ रही है वो डिस्कनेक्ट कर देगा, सिर्फ वो डिस्कनेक्ट करता है। तो यहाँ पे वही समझिए कि दोनों में से कम क्या है। अगर ये बोल रहा है कि भैया हम सिर्फ दस दे सकते हैं और आपका चार्जर बोल रहा है कि हमको बीस चाहिए, तो बीस एम्प नहीं दिया जाएगा, जो कम है उसी का इस्तेमाल किया जाएगा। और जनरली आप जो भी गाड़ी खरीदते हैं, चाहे वो महिंद्रा हो, चाहे वो टाटा हो, चाहे वो टेस्ला हो, जनरली सब कुछ ही किलोवाट देते हैं, मतलब क्योंकि एक से दो किलोवाट से ज़्यादा आप एक्सपेक्ट मत कीजिए, तीन या पाँच होगा। और कुछ कुछ केसेस में सबसे ज़्यादा भयानक जो मैंने देखा है वो ट्वेंटी टू किलोवाट जाता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। और रहा बात कि क्यों ज़्यादा नहीं देते, जैसे मान लीजिए कि लिथियम आयन का चार्जिंग रेटिंग होता है वन सी, यानी कि उसका कितना भी बड़ा कैपेसिटी हो वो एक घंटे में फुल चार्ज किया जा सकता है, वन एंड हाफ आवर में कंफर्टेबली हेल्दी लाइफ के साथ चार्ज हो सकता है। लेकिन तब सारी गाड़ी मुंह खोल के क्यों बोलती है कि इसको चार घंटा चाहिए, छः घंटा चाहिए, जब वो चार्ज हो सकता है। केमिस्ट्री भी बोल रहा है कि भैया हम आराम से कर लेंगे, एक घंटे में आप करते हो थोड़ा सा लाइफ पे असर पड़ेगा, वन एंड हाफ आवर में करोगे वो कंफर्टेबली हो जाएगा। तो कंफर्टेबली भी क्यों नहीं हो रहा, कारण वही है कि ये सब चार्जर, जैसे ये बता रहा हूँ ये थ्री एंड हाफ किलो का किलो वाट का है, ये है मतलब अराउंड सिक्स किलो वाट का, इसी साइज़ का मतलब थोड़ा डबल साइज़ का आता है जो ट्वेंटी टू किलो वाट का है। ये महंगा होता है, बहुत महंगा होता है। और ये गाड़ी में जैसे मान लीजिए अगर महिंद्रा में बात करें तो एक दो लाख यही सब इक्विपमेंट खा लेगा। इसीलिए आपका ओला का जैसे चार्जर है, वो चार्जर सिर्फ एक किलोवाट के अंडर का है, वो एक के डब्ल्यू का भी नहीं, वो नाइन हंड्रेड वाट्स का है, इसीलिए उसको चार्ज करने में इतना टाइम लगता है। और ऐसा क्यों नहीं, क्योंकि उसमें डाल दिया मान लीजिए एक किलोवाट का ही डाल देते या तीन किलोवाट का डालते, तब तीन किलोवाट का डालते तो एक घंटे के आसपास ही चार्ज होता है, एक दो से दो घंटे में आपका पूरा कंप्लीट जीरो टू फुल दो घंटे में हो जाता। क्यों नहीं किया? बात है कि वो डेड वेट है, ये वजन आपकी गाड़ी में रहेगा, आप यूज़ करो चाहे नहीं करो, ये रहेगा हमेशा। तो इसीलिए वजन से वजन बढ़ाने से रेंज कम होता है, तो ये भी प्लस दाम भी भागता है, तो समझ रहे डबल नुकसान हो जाता है लोगों को एसी चार्जिंग देने से। इसीलिए एसी बहुत ज़्यादा पावर का चार्जिंग नहीं होता, क्योंकि फिजिक्स का लिमिट नहीं है। एसी में आप जितना चाहें एम्प डालना डाल सकते हैं, और अगर आपका बैटरी एडजस्ट कर सकते हैं, जो कि जनरली लिथियम आयन है, तो मतलब पॉइंट फाइव सी मान के चलिए वन एंड हाफ आवर में बम बम चार्ज हो जाएगा, वो कर सकता है। लेकिन बात वही है, चार्जर इतना महंगा हो जाएगा और इतना वजन ऐड कर देगा गाड़ी में कि वो प्रैक्टिकल नहीं रहता। इसीलिए जनरली सिर्फ इतना दिया जाता है कि काम चला लो। और टेस्ला के केस में आपको ऑप्शन दिया जाता है कि आप नॉर्मल लीजिए जो टेन किलो वाट का है, या एक्सटेंडेड लीजिए जो ऑलमोस्ट ट्वेंटी किलो वाट का है। आम गाड़ी में, सस्ती गाड़ी में जनरली तीन से छः के आसपास रहेगा। अगर आप स्पेक शीट पे ध्यान से पढ़ेंगे आपको मिल जाएगा कि कितना किलोवाट का उसका चार्जर है। क्योंकि ये भी तो सोचना पड़ता है कि मान लीजिए आपने दे दिया कि भैया हम पचास किलोवाट पे मान लीजिए चार्जर लगा देते हैं, तो कितने प्लग हैं जो पचास किलोवाट आपको ड्रॉ कर पाएंगे, क्योंकि आम घर का इलेक्ट्रिकल लोडिंग उतना बम बम नहीं बनाया जाता, वो बनाया जाता है दस किलोवाट का, बहुत हुआ बीस का। लेकिन अगर आप पचास का किलोवाट का बात करें तो उसके लिए अलग से पावर लाइन बिछाना पड़ जाएगा। तो इसीलिए AC charging generally slow charging माना जाता है। और गाड़ी में भी जनरली जो चार्जर रहता है वो बहुत कमज़ोर रहता है, मतलब बेयर मिनिमम दिया जाता है, इसीलिए वो बम बम उसको चार्जिंग नहीं माना जाता है। अब बात करते हैं CCS 2 के बारे में, यानी कि यहाँ पे समझते हैं ये लॉजिक क्या है। कंबाइंड चार्ज स्टैंडर्ड, यानी कि एसी और डीसी को दोनों को एक साथ मिला दिया गया। इसीलिए आप जब भी एसी में बात करेंगे तो आपको इस तरह का सिंपल प्लग मिलेगा, अगर आप डीसी का बात करेंगे वही प्लग के नीचे दो एक्स्ट्रा पिन दिए दे दिया जाएंगे। और इसको बनाने टाइम इंजीनियर्स लोग बैठ के सारे गलती से, मतलब जितने पिछले चार्जिंग स्टैंडर्ड है सबका गलती से सीख के इसको डिज़ाइन किया गया है। ये one of the best system है क्योंकि ये फुल एसी सपोर्ट करता है, मतलब आप आराम से लेवल वन एसी कर सकते हैं, यानी आपके घर में लगाना जो मतलब सिंपल एक सॉकेट से रहता है वो भी आप लगा के चार्ज कर सकते हैं, जो टेस्ला ओला आराम से कर सकता है, आ, सारे गाड़ी कर सकते हैं लेवल वन। लेवल टू थोड़ा सा तिगड़म होता है कि लेवल टू का मतलब होता है मल्टी फेज, तो जो आपके आ, मतलब समझिए गाड़ी का चार्जर है उसको मल्टी फेज आना चाहिए, क्योंकि अगर मल्टी फेज नहीं है और आपने ये मल्टी फेज वाला डाल दिया वो कुछ नहीं करेगा, बस इस लाइक हम नहीं यूज़ करेंगे। जैसे अगर आप लोग देखते होंगे एंड्रॉइड के केसेस में आ, सब में यूएसबी सी है, लेकिन सब यूएसबी सी एक स्पीड से चार्ज नहीं करता ना जब तक हैंडशेक पूरा नहीं होता। तो वही समझिए वैसा ही होगा कि वो डिटेक्ट करेगा भैया हम तीन फेज दे सकते हैं। जो यहाँ पे आप देख रहे हैं सी पी और पी पी प्रॉक्सी प्रॉक्सिमिटी पिन है और चार्ज पिन है, ये दोनों बात करते हैं, ये दो डेटा पिन है, ये दोनों का इस्तेमाल करके डिस्कशन होता है दोनों के बीच में, गाड़ी और चार्जर के बीच में, कि तुमको क्या चाहिए, तुम क्या खाओगे, उसी के बेसिस पर करते हैं। और कितना पावर दे सकते हैं, तो जनरली वोल्टेज आम लोगों के केसेस में किया जाता है टू फोर्टी वोल्ट्स नॉर्मल।
एट्टी एम्प्स तक दे सकती है, यानी बम बम करंट दिया जा सकता है, और ये थ्री फेज तक जा सकता है। आपको ऑब्वियसली पता है इसमें पिन है। थ्री फेज का मतलब होता है यानी टोटल फोर्टी थ्री किलो वाट तक चला जाता है। जनरली कोई उतना हाई लेवल पर नहीं जाता, क्योंकि मैंने बताया कि ये आप बना दो, आपने चार्जर लगा दिया, उतना बड़ा ट्रांसफार्मर भी लगा दिया, और इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, सिर्फ कॉन्टैक्टर्स हैं, आप कर भी दे रहे हैं। लेकिन बात है कितने लोगों की गाड़ी होती है जिसके अंदर फोर्टी किलो वाट का चार्जर है, लगभग एक भी नहीं, मतलब बस के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। जनरली जितने फोर व्हीलर्स होते हैं सब बोल रहे हैं दस ही आपको मैक्सिमम मार्केट में मिलने वाला है, और ट्वेंटी अगर आप खरीदते हो एक्सटेंडेड तो, तो ये जनरली यहीं पे लिमिट कर दिया जाता है। और यहाँ पे ये समझिए कि ये फेज़ वन आप घर में भी कर सकते हो, अगर आपके घर में तीन फेज़ की बिजली है थ्री फेज़ का कर सकते हो। और मान लीजिए आपके घर में पावर रेटिंग है कि भैया सिर्फ दस किलोवाट नहीं दे सकते, कि मतलब आपका घर का पूरा लाइन ही पंद्रह किलोवाट का है, घर में एसी है, घर में फ्रिज है, उस सब का बिजली के साथ भी अगर आपका गाड़ी बिजली खाने लगे, वो ट्रांसफार्मर बोले भाई क्या कर रहे हो, तो इसीलिए उसका लिमिट कर दिया जाता है कि भैया बहुत ज़्यादा मत खाओ। तो वो भी आराम से ऐसा कर सकते हैं कि आपको सिर्फ टेन किलोवाट दे, तो ये आराम से सपोर्ट कर सकता है। एट्टी एम्स तक का पर फेज वो लोड ले सकता है। आप उसको कैसे इस्तेमाल करते हो वो आप पे है। अब रहा बात, इनको बनाने वालों ने बहुत सोचा कि मान लीजिए छोटी व्हीकल्स हैं तो क्या है, यानी कि मान लीजिए गाड़ी छोटा है, उसका बैटरी छोटा है, उसका चार्जिंग कैपेसिटी भी छोटा है, या स्कूटी है, तो फालतू का ये बड़ा वाला डीसी क्यों लाए, क्योंकि ये महंगा पड़ेगा ऑब्वियसली, बड़ा जैक होगा, बड़ा चार्जर होगा, सब दाम बढ़ जाएगा, तो दाम कम कैसे रखा जाए। तो इसमें एक एसी का लेव-, अ, मतलब समझिए DC Level 1 Charging है। DC Level 1 Charging क्या करता है कि एसी प्लग इस्तेमाल करता है, प्लग वही का वही रहता है, और इस प्लग में मतलब प्रोटेक्टिव अर्थ, यानी जो सेंट्रल पिन दे रहे हैं, यानी जिसमें ग्राउंडिंग है, अर्थिंग है, वो सेम, चार्ज पिन जो है सेम, और प्रोटेक्ट ये आप ये समझ लीजिए कि प्रो, अ, प्रो, क्या है इसका नाम है, अरे डेटा, डेटा पिन समझ लीजिए। तो तीन चीज़ सेम रहता है, चा-, अ, चार्ज पिन, डेटा पिन और, अ, प्रोटेक्टिव अर्थ, तीनों चीज़ सेम रहता है। बस ये नीचे का पिन को बदल देते हैं। वो अब बदलते कैसे हैं, बस बेसिकली समझिए जहाँ पे चार्जर है वहाँ पे रिले को स्विच कर देते हैं, भैया एसी देने की जगह पे हम डीसी स्पीड चार्जर से दे देंगे। और इसका फ़ायदा होता है कि दो पिन का इस्तेमाल करते हैं। जनरली मान लीजिए अगर आपका स्कूटी है बहुत कम पावर का, जनरली ओला का स्कूटी का कैपेसिटी चार किलो वाट आवर के अंदर का है उसका बैटरी का कैपेसिटी, तो ये ट्वेंटी एट किलो वाट तक दे सकता है। यानी अगर आपका मान लीजिए गाड़ी है और उसमें बहुत ज़्यादा ऊँफ नहीं, मतलब सस्ती गाड़ी आपने बनाया है, तो आप यही कर सकते हैं, आपको dc fast charging इसी से मिल जाएगा, आपको फालतू हुआ भी नहीं करना पड़ेगा। और मान लीजिए ट्वेंटी एट किलो वाट से थोड़ा ज़्यादा चाहिए, आपको थोड़ा ज़्यादा चाहिए, इंजीनियर्स ने सोचा कि ज़्यादा चाहिए, लेकिन भाई केबल का एम्स आप मैक्स कर रहे हो, तो क्या करें, बाकी दो को यूज़ कर लो, क्योंकि एसी आपको थोड़ी भेजना है, आपको सिर्फ प्रोटेक्टिव अर्थ देना है, कॉन्टैक्ट पिन देना है और प्रोटेक्टिव पिन देना है। तो घुमा फिरा के ये पैरेलल कर देने से, मतलब दो प्लस दो माइनस कर देने से टोटल एम्प चला जाता है फिफ्टी सिक्स किलो वाट तक, यानी कि फिफ्टी सिक्स किलो वाट का फुल फास्ट चार्जिंग आप कर सकते हो सिर्फ वही एसी प्लग इस्तेमाल करके। आपको वो डीसी प्लग खरीदने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, उसका ज़्यादा पैसा देने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो ये हुआ DC Level 1। आप लोग समझ रहे हैं डीसी को हमेशा लेवल टू क्यों बोलते हैं, कारण यही है, डीसी का वो जो नीचे वाला दो प्लग इस्तेमाल करते हैं तो उसे लेवल टू कहा जाता है।
तो ये हुआ DC Level 1। यही मुझे सबसे ज़्यादा गुस्सा लगता है कि ये होना चाहिए था इंडियन गवर्नमेंट का काम कि भैया आप इंडिया में इलेक्ट्रिक व्हीकल बेच रहे हो, बल्ले बल्ले बहुत अच्छी बात है, लेकिन सबका बैंड ना बजे इसलिए शांति से आप लोग ये वाला स्टैंडर्ड इस्तेमाल करो CCS2। और हर दुनिया में हर मैन्युफैक्चर को पता है, यानी जैसे ईटॉन हो गया, डेल्टा हो गया, मतलब जितनी भी कंपनी है जो ये सब बना के आपको बेचेगी वो सबके पास पहले से रखा हुआ है, क्योंकि पूरा यूरोप इसको लॉ बना के रख दिया है, अमेरिका में भी इसी का गोतिया भाई इस्तेमाल हो रहा है, तो लोड नहीं लेना, ये आराम से मिलता है और मतलब ओपन स्टैंडर्ड है और आराम से आपको भैया 28 किलोवाट में आपका, आपका जो मतलब ओला का जो सुपर फास्ट चार्जर है वो भी 28 किलोवाट का नहीं है, तो 28 किलोवाट बहुत है। और मान लिया आपको नहीं, हमको उससे भी ज़्यादा चाहिए, 56 तक चले जाते हैं भैया, आपका तो बैटरी बूम हो जाएगा 56 किलोवाट उसमें पहुंच दिए तो। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये सिर्फ अभी मैं एसी में बात कर रहा हूँ, अभी DC Level 2 में छुआ भी नहीं हूँ, इतना ज़्यादा पावर है इसमें। अब बात करते हैं DC Level 2। Level 2 जो है, अगर आप उसको कूलिंग नहीं कर रहे हैं, क्योंकि बात यह था कि तार अगर आप मोटा करते हो तभी उसमें ज़्यादा एम्प जाता है, बल्ले बल्ले, लेकिन बात है कि इंसान को उस तार को इधर से उधर करना है, आर्नल्ड श्वार्ज़नेगर बार बार नहीं करने वाले हैं। तो आम आदमी का एक लिमिट, अ, मतलब स्टडी किया गया कि आगे भैया ज़्यादा मोटा तार आप दे ही नहीं सकते, क्योंकि कॉपर का तार है भाई, मोड़ने में दिक्कत होने लगेगा, अन, ये एकदम समझिए अनवील्डिंग हो जाएगा। और, अ, मतलब डीसी केबल ऑलरेडी काफ़ी बम बम होता है, तो लोगों का भाई है कि भी उसको मैक्सिमम 200 एम्प्स तक दिया जा सकता है उसमें डीसी में। अब आप 200 एम्प्स को 500 वोल्ट्स में देखोगे तो बहुत ज़्यादा, अ, ये नहीं आ रहा, किलोवाट ज़्यादा नहीं आ रहा, किलोवाट अराउंड 100 आ रहा है। लेकिन आप लोग देखते होंगे supercharger सब है 200 kilowatt supercharger, 150 kilowatt supercharger, 300 kilowatt supercharger, ये सब कैसे हो जा रहा है? बात है कि इसको बनाने वालों ने ये भी सोचा था कि भैया तार का लिमिट है, आप तार बहुत मोटा नहीं बना सकते, तो किया क्या जाता है, तार को ठंडा किया जाता है। यानी कि जो आप ये, ये हो गया आपका डीसी बस का, तो इसमें कूलेंट का पाइप रहता है जो केबल के चारों तरफ से घूमता रहता है और वो ठंडा रखता है। बिना उसके ये तार इतना मोटा हो जाता है, या तो अगर बिना कूलिंग के चलाएंगे तो सीधा शॉर्ट मार जाएगा, क्योंकि थोड़ा देर में गर्म होगा और छेद कर देगा। तो कूलिंग चाहिए। अब कूलिंग अगर आप इसमें डाल देते हैं, जो कि डालना ही पड़ेगा अगर आप 100 किलोवाट से ऊपर का जा रहे हैं, कूलिंग डालना पड़ेगा। ये टेस्ला के चार्जर में भी है, जितना भी चार्जर मुंह खोल के बोलता है हम 100 या 150 से ऊपर जा रहे हैं, उसको कूलिंग देना ही पड़ेगा। और इंडिया के इसमें चूंकि मतलब ये सबका रेटिंग मैंने देख रहा हूँ, सबका रेटिंग है स्टैंडर्ड टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस। भाई इंडिया में आओ ना, <laughs> 51 आउटसाइड डिग्री टेम्परेचर रहता है, तो ऑब्वियसली कूलिंग तो चाहिए ही। तब आप 500 किलोवाट तक खींच सकते हैं। 500 किलोवाट में मतलब आप बस चार्ज कर रहे हो, वो भी स्पीड चार्जिंग। और ये मैं किलोवाट किलोवाट बोल रहा हूँ तो आपको एक अंदाज़ा देने के रफ के लिए, मतलब जितनी मैंने इलेक्ट्रिक स्कूटी देखी है घुमा फिरा के सब छः, अ, छः के अंदर है, 5 ही मान के चलिए एवरेज अगर निकालना चाहते हैं, पा-, 5 किलोवाट आवर की कैपेसिटी है। और अगर आप बाड़ी के केसेस में देखेंगे तो 10 से स्टार्ट होकर 30-40 में ख़त्म हो जाता है। कुछ कुछ जैसे टेस्ला जो 300 किलोमीटर, 400 किलोमीटर, 500 किलोमीटर का रेंज देने की कोशिश करते हैं, वो सब 90 किलो वाट आवर तक का कैपेसिटी तक जाता है। तो ये सब समझ लीजिए बहुत ज़्यादा पावर है, यानी कि ये एक घंटे के अंदर आराम से चार्ज कर सकता है। तो एक बार फिर से सब ओवर ले लेते हैं। फेज़ वन एक फेज़ है, आप उसे, उसे AC Level 1 कहा जाएगा। दो फेज़ है तो एसी, मल्टीफेज कहा जाएगा, यानी कि लेवल टू चार्जिंग, थ्री भी है तो भी लेवल टू ही कहा जाएगा। अगर हो गया कि भैया बहुत डीसी चाहिए लेकिन बहुत ज़्यादा पावर नहीं चाहिए, आपके पास डीसी में ये डीसी लो ऑप्शन है जिसमें आप सिर्फ दो पिन इस्तेमाल करेंगे और जनरली आप ट्वेंटी एट किलोवाट तक मैक्सिमम डाल सकते हैं। फिर डीसी मिड है कि मान लीजिए आपका किसी कारण से बैटरी पैक का वोल्टेज बहुत कम है लेकिन ये ज़्यादा है, क्या बोलते हैं, एम्प्स ज़्यादा है, तो आप चार पिन को पैरेलल कर सकते हैं, मतलब दो प्लस दो माइनस हो जाएगा, डीसी मिड है। यहाँ पे आप मैक्सिमम 56 किलोवाट तक जा सकते हैं, जो कि समझ लीजिए ऑलमोस्ट ये तो महिंद्रा ईवो को भी पूरा चार्ज कर दे। और अगर आपको है बम बम चार्ज करना है तो DC Level 2 चार्ज करें, जो कि वो नीचे का दो पिन इस्तेमाल करेगा, और ये अगर गर्म जगह पे है तो 100 किलोवाट तक दे सकता है, और अगर आप तो कूलिंग कर रहे हैं तो 500 किलोवाट तक चला जा सकता है। CCS 2 बनाने वालों ने बहुत दूर तक सोच के बनाया, इसीलिए मुझे गुस्सा लगा कि जब ये ओला का अपना नौटंकी वाला चार्जर देखा, अल्टा का, अल्टेयर का अपना नौटंकी वाला चार्जर देखा, मैं क्या कर रहे हो। और ये सब का ये सब फायदा कि अगर ये लॉ को आप ढंग से फॉलो करते हो सब बैकवर्ड्स एंड फॉरवर्ड्स कंपैटिबल होगा, यानी कि महिंद्रा अगर चार्जिंग स्टेशन में आता है उस पर टाटा इस्तेमाल कर सकता है, टाटा की जगह पे आप ओला इस्तेमाल कर सकते हो, ओला के ओला ने बनाता है उसमें भी बाकी सब इस्तेमाल कर पाएंगे। बेस्ट ऑफ द बेस्ट नहीं हुआ लेकिन कुछ नहीं होने से तो अच्छा रहेगा ना। अभी तो लटक जाएंगे, अरे भैया ये चार्जिंग स्टेशन है लेकिन यहाँ पे मेरा प्लग नहीं है, ये बहुत बड़ा समस्या है। अब बात करते हैं dc fast charging को थोड़ा और अच्छे से स्टडी करते हैं। तो dc fast charging इतना ज़्यादा पावर देता कैसे है? बात ये समझिए कि मैंने आपको बताया कि चार्जर जो है गाड़ी के अंदर है, उसका एक वजन है, उसके पास एक पेनल्टी देनी पड़ती है उसको। तो बात है कि अगर आपको उसको पेनल्टी ना देना हो तो, तो यही है, ये टेस्ला का supercharger है। आपको लगेगा भाई कुछ ज़्यादा ब्लॉक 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 मेरे को क्यों दिख रहा है? बात यह कि टेस्ला गाड़ी बनाने वाली कंपनी है और इलेक्ट्रॉनिक्स भी उन्होंने खुद से मतलब ओ ई एम बने हैं, मतलब ऑर्डर करवाते हैं दूसरे कंपनी से, तो अलग से हुआ करने की जगह पे उन्होंने खूब सारे को लेके पैरेलल स्टैक कर दिया, यानी कि बम बम पावर ये सब सब चीज़ को पैरेलल कर रहे हैं, क्योंकि डीसी बस को पैरेलल करना बहुत आसान होता है। और चार्जर जो है अब बाहर है। अब जो आप डीसी लेवल, डीसी चार्जिंग के बारे में बात कर रहे हो वो डायरेक्ट बैटरी से कनेक्ट होता है, चार्जर नहीं करता। उसमें सिर्फ सेफ्टी का काम बैट, ये समझिए गाड़ी का कंप्यूटर करेगा कि भैया वोल्टेज जरूरत से ज़्यादा होता है मैं डिस्कनेक्ट कर दूंगा, शॉर्ट सर्किट मारा मैं डिस्कनेक्ट कर दूंगा। सेफ्टी का काम गाड़ी करेगा अभी भी, लेकिन कन्वर्शन नहीं करेगा। यानी बिजली एसी आपने ट्रांसफार्मर से लिया, ये आपका चार्जर जो है उसे कन्वर्ट करेगा, डीसी में बदलेगा और फिर आपके गाड़ी से बात करेगा भैया तुम्हें कितना वोल्टेज चाहिए, क्योंकि अलग अलग गाड़ी का अलग अलग वोल्टेज हो सकता है। जैसे कि सस्ती गाड़ी का वोल्टेज हो सकता है अराउंड सेवेंटी टू हंड्रेड वोल्ट्स हो सकता है, कुछ कुछ मिड रेंज का हो सकता है two hundred volts, high capacity car है तो आराम से चार सौ वोल्ट तक चला सकता है या पाँच सौ तक का, पाँच सौ तक का लिमिट रखा गया है। तो वो बात करेगा गाड़ी से, भैया तुम्हारा बैटरी बैंक का वोल्टेज कितना है, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए टेस्ला केस में बोलता है भैया चार सौ बीस चाहिए, ठीक है, चार सौ बीस डीसी वोल्टेज वो देगा, कितना एम्प देगा ये डिपेंड करता है दो चीज़ पे। यहाँ पे कि मतलब आपका ये स्ट्रक्चर सपोर्ट कर सकता है कि नहीं, दूसरा गाड़ी खा सकता है कि नहीं। तो यहाँ जनरली अगर dc fast charging ढंग से की जा रही है तो गाड़ी मुंह खोल के बोलता है कि भैया हमको जितना आप दे सकते हो दे दो, हम खा लेंगे, क्योंकि बैटरी अगर मान लीजिए पूरा डिस्चार्ज है बहुत अच्छा स्पीड से वो एनर्जी एब्जॉर्ब कर सकता है। बैटरी अगर फुल चार्ज हो गया तो उसका चार्जिंग करंट घट जाता है, लेकिन बैटरी खाली है तो थोड़ा देर वार्म अप के लिए टाइम लेगा और उसका धड़धड़ा के टू हंड्रेड किलोवाट तक आप उसमें डंप कर सकते हैं। मैंने नीचे टेस्ला का मतलब समझिए ऑलमोस्ट टू परसेंट से हंड्रेड परसेंट के बीच का जो चार्जिंग रेट है वो दे दिया। देखिए शुरू में एकदम स्टार्टिंग में two kilo two hundred kilowatt नहीं देता है, स्टार्ट करके बैटरी सेल को वार्म अप करता है। बैटरी सेल जब वार्म अप हो जाता है तब वो टू हंड्रेड किलोवाट देता है। तो यही समझिए कि dc fast charging इसीलिए इतना महंगा होता है, इसीलिए इसे घर में कोई नहीं कर सकता। कोई समझ इतने सारे चार्जर को आपको खरीदना पड़ेगा।
और एसी चार्जिंग में सिर्फ आप एक कॉन्टैक्टर खरीद रहे हो जो ऑन ऑफ करेगा, एक माइक्रो कंट्रोलर जो थोड़ा सा बातचीत करेगा, उससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। और यही technology का इस्तेमाल करके अंडर वन आवर चार्जिंग हो जाता है। और ये इसीलिए जनरली चूँकि लिथियम केमिस्ट्री का लिमिट है कि वो वन सी से ज़्यादा नहीं रहना चाहता है, आप चाहे तो फोर्स कर सकते हो, वो चार्ज हो भी जाएगा और बूम बाम बीम नहीं करेगा, लेकिन लाइफ स्पैन बहुत कम होगा। इसीलिए टेस्ला के केसेस में मैंने इसीलिए नीचे एग्जाम्पल दिया कि स्टार्टिंग हुआ है वो दिखा रहा है चार्जिंग टाइम आपका चालीस मिनट में हो जाएगा, लेकिन जैसे फुल होने लगा बैटरी, यानी कि बैटरी एटी परसेंट से आगे जाने लगा, चार्जिंग करंट घटने लगा, यानी किलो वाट कितना खा रहा था वो घटने लगा, और आप देखें चार्ज टाइम भागने लगता है। ये हर इलेक्ट्रिक गाड़ी के साथ होगा, क्योंकि लिथियम आयन केमिस्ट्री जो है एट्टी परसेंट तक दबा के खाता है, उसके बाद बोलता है भाई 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 थोड़ा ज़्यादा हो गया, थोड़ा पेट ज़्यादा हो गया, थोड़ा ठंडा रखो। तो ये समझना ज़रूरी है, ये लिथियम आयन केमिस्ट्री का लिमिट है, इसीलिए एक घंटे के अंदर गाड़ी को चार्ज करने नहीं दिया जाता है। आप जीरो टू फिफ्टी जितना स्पीड से करना कीजिए, जीरो टू फिफ्टी आप चाहे तो पंद्रह मिनट में कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं होना। इसीलिए ओला आपको दिखेगा zero to fifty percent eighteen minutes में कर देता है, वो कोई बड़ी बात नहीं है। जीरो टू हंड्रेड को एक घंटे में नहीं करने देगा, कारण वही है कि ऑलमोस्ट आप डेंजर जोन में चले जा रहे हैं। तो अगर आप ऐसा करना चाहते कि नहीं, मान लीजिए थर्टी मिनट्स में आपको करना है, तो लिथियम आयन की जगह लिथियम टाइटेनेट बैटरी इस्तेमाल करना पड़ेगा, एल टी ओ सेल्स, वो आपका मतलब आराम से आधा घंटा में फुल चार्ज, जीरो टू हंड्रेड वो फुल बर्दाश्त कर लेगा। साइड इफेक्ट उसकी कैपेसिटी कम होती है, यानी कि उतना ही बड़ा गाड़ी रहे, उतना ही वजन रहे, सब चीज़ उतना ही रहे, तो मान लीजिए जो चीज़ आपको रेंज तीन सौ दे रहा है वो दो सौ में बोल जाएगा। और ये समझना बहुत ज़रूरी है, कूलिंग बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे बड़े बड़े बम बम लिख दे रहे हैं three fifty kilo watt charging, three fifty kilo watt charging, इस सब के लिए भैया ये पाइप जो देख रहे हैं, ये पाइप में पानी मतलब कूलेंट खासतौर का वो घूमता रहता है। बिना इस कूलेंट के ये केबल इतना मोटा हो जाता है कि मतलब ये लोग ट्राई किए कि बिना कूलेंट वाला, लेकिन बात है कि ऐसे लेके चार्ज कर लगाना पड़ रहा था, तो ऑब्वियसली कोई इस्तेमाल नहीं करता। तो वो भी ये भी सोचना पड़ता है, सोचिए इंजीनियर का काम ये भी था कि भैया इंसान उसे यूज़ कर सके आराम से, ऐसा भी नहीं कि आपको जिम जाना चाहिए छः घंटे तब जाके आपका बॉडी इतना हो, नहीं, आराम से आम पब्लिक आम ज़रूरतों में कर सके। तो ये हुआ dc fast charging. और dc fast charging जनरली ऐसा ही बनाया जाता है कि स्टैक करते हैं, क्योंकि आप खरीदने का खरीद सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको कोई चार्जर नहीं दे सकता जो छः सिक्स हंड्रेड एम्स तक एक बार में देते, दाम बहुत ज़्यादा भाग जाएगा। और ऐसे स्टैक करने में ये भी होता है, मान लीजिए किसी कारण से एक फॉल्टी हो गया, आप उसको निकाल के रिप्लेस कर सकते हैं, पूरा का पूरा चार्जर स्टैक डाउन नहीं हो जाएगा। तो dc fast charging ऐसे ही की जाती है। और चूंकि ये डायरेक्ट बैटरी से बात कर रहे हैं, इसको डीसी वोल्टेज बस काफ़ी हाई रेंज रखना पड़ता है ताकि कोई भी गाड़ी आए कितना भी वो डीसी वोल्टेज मांगे हम उसको दे सकें 500 वोल्ट के अंदर। और वो क्योंकि 500 वोल्ट क्यों है? क्योंकि वो लिमिट बनाया गया और जनरली कोई गाड़ी जाता भी नहीं 500। बस उसके केसेस में बात किया जा रहा है, नए स्टैंडर्ड्स पे काम चल रहा है जो 800 वोल्ट तक जाएगा, लेकिन वो गाड़ी में नहीं करेंगे। 800 वोल्ट डीसी बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो बात करते हैं भविष्य में क्या होना है। तो यहाँ पे आम पब्लिक के लिए आम ज़रूरतों में अगर आपका गाड़ी का जो चार्जर है वो अगर 10 किलोवाट तक पहुँच जाता है, जो कि आप खरीद सकते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं खरीद सकते, तो ऑलमोस्ट बेस्ट है, क्योंकि ये आपको मोस्ट ओवरनाइट चार्जिंग कंप्लीटली कर सकता है। यानी कि आपका गाड़ी पूरा डिस्चार्ज होने पर आ गया है तो भी ओवरनाइट में वो आराम से 10 किलोवाट अगर दे रहा है, और मान लीजिए आप 10 घंटा का मतलब है कि भैया रात को आए और सुबह जब निकलेंगे उसके बीच में 10 घंटे का गैप है, वो 100 किलोवाट डाल सकता है आपके बैटरी में।
और जनरली पता है टेस्ला जैसा बड़ा बैटरी में भी 90 किलोवाट आवर का ही कैपेसिटी होता है, तो आराम से ओवरनाइट में कर सकता है। और जनरली प्रैक्टिकल केसेस में कभी भी आप बैटरी फुल्ली डिस्चार्ज होगा नहीं, मतलब एक दो बार होगा कि अरे उस दिन निकल गया था टूर, टूर पे तो थोड़ा डिस्चार्ज हो गया, जनरली वो 50% घटेगा, 50% चार्ज करके रुक जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैंने एक चीज़ नोटिस किया है कि जितने केसेस में ये लोग अलग से चार्ज कंट्रोलर इस्तेमाल कर रहे हैं, आपका बैटरी है, आपका इन्वर्टर है जो मतलब इसको चलाता है, मोटर को चलाता है, बस वो है, लेकिन इसमें चार्ज कंट्रोलर ये लोग बार बार अलग से डाल रहे हैं। वो मुझे समझ में नहीं आ रहा क्योंकि मोटर तो ये एज अ रीजनरेटर बिहेव कर सकता है, तभी तो आपका रीजनरेटिव ब्रेकिंग है, यानी कि एनर्जी का फ्लो बैकवर्ड्स चला सकते हैं। आपकी बैक जहाँ पे आपका मोटर है वहाँ पे थ्री फेज रहता है, इसलिए सारा मोटर पे ध्यान दीजिए हमेशा थ्री फेज रहता है। वो थ्री फेज से आप वापस बिजली बैटरी में डाल सकते हो, ये है, इसी को रीजनरेटिव ब्रेकिंग कहते हैं। तो क्यों ना वहीं पर थ्री डाल दो। और उसका सबसे बड़ा फायदा होगा कि जो आपका मेन मोटर ड्राइवर है वो बहुत हाई एम्प का होता है। चार्जर तो आप मान लीजिए 3 से 4 किलोवाट का दे रहे हैं, लेकिन 3 से 4 किलोवाट समझ लीजिए आठ छः हॉर्स पावर का हो गया। 8 हॉर्स पावर की तो आपकी गाड़ी नहीं होती, आपकी गाड़ी कम से कम 20 हॉर्स पावर की होगी, तो 20 हॉर्स पावर समझ लीजिए काफ़ी ज़्यादा ये होता है, क्या बोलते हैं किलोवाट में 15 किलोवाट के आसपास का हो जाता है। तो वहाँ से चार्ज क्यों नहीं दे रहे हैं? और आप बोलेंगे नहीं, A C to D C conversion किया जा सकता है अगर आपका जो आई सी है, यानी जो मेन कंट्रोलर चिप है, वो अगर अच्छे से काम करता है तो ये किया जा सकता है। बस यही मुझे दिख रहा है कि आने वाले टाइम में जो इसको अच्छे से क्रैक कर लेता है वो इसका काफ़ी फ़ायदा उठाएगा, क्योंकि चार्जर का लिमिट खत्म हो जाएगा। भैया चार्जर एक अलग से दाम डालो, अलग से वजन डालो, वो सब नहीं, मेन तो आपको देना ही है। हाँ भले उसमें कॉन्टैक्टर्स ऐड हो जाएंगे ऑब्वियसली, तीनों फेस का जो डिस्कनेक्ट करे, मोटर को डिस्कनेक्ट करे और आपका बाहर का चार्जर पिन को कनेक्ट करे, थोड़ा तो उसमें कॉन्टैक्टर्स आपको डालना पड़ेगा, लेकिन तीन कॉन्टैक्टर उतना महंगा नहीं होगा। और हाँ ऑब्वियसली आईसी को थोड़ा एडवांस करना पड़ेगा, लेकिन ये किया जा सकता है। साइड इफेक्ट आपका इलेक्ट्रिकल कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाएगा, लेकिन बेनिफिट होगा कि ये बहुत हाई पावर पे एसी चार्जिंग हो पाएगा। और एसी चार्जिंग ज़्यादा आसानी से दे सकता है। आप खुद ही सोचिए ना, आपके घर में 15 एम्प्स आपके प्लग लगाए जाते हैं, आपके घर में आराम से 20 एम्प तक दे सकता है सरकार बिना उसको ज़्यादा दिक्कत के, और उससे अगर फटाफट चार्जिंग होने लगा तो हर कोई इस्तेमाल कर सकेगा। तो वही समझिए कि इलेक्ट्रिकल कॉम्प्लेक्सिटी आ जाएगी, ये मैं नहीं बोलूँगा कि उतना ही सिंपल रहेगा इन्वर्टर, वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा, लेकिन रेंज बढ़ जाएगा क्योंकि वो जो चार्जर का एक्स्ट्रा वजन है वो खत्म हो जाता है, सिंप्लीफाई हो जाता है। और तब मैं भविष्य में देख सकता हूँ एचपी का जैसे चार्जिंग स्टेशन है, ये चैडमो को हटाना पड़ेगा, ये ऑलमोस्ट समझिए खत्म हो ही गया है चैडमो, और CCS2 government को मैंडेटेट करना होगा। बस वो मिस कर गया कि टू व्हीलर्स पे भी उनको मैंडेटेट करना है, क्योंकि टू व्हीलर्स के लिए भी उसमें कैपेसिटी दिया गया है, बोलते रहे मतलब सेम एसी प्लग में आप आराम से फोर्टी किलोवाट्स दे सकते हो, फोर्टी किलोवाट्स तो आपका Supercharging नहीं दे रहा है, तो रो क्यों रहे थे कि नहीं हमें कस्टम बनाना था, हुलू लुलू करके बस फालतू का ई वेस्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो भविष्य में देखिए आने वाले टाइम में क्या होता है, क्योंकि टेन किलोवाट अभी अभी थोड़ा रेयर है, क्योंकि अभी भी जनरली आप खरीदिएगा तो फाइव टू सिक्स किलोवाट का ही आपको चार्जर मिलता है गाड़ी में। टेन किलोवाट पहुंच जाते हैं तब आपको dc fast charging की उतनी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लॉन्ग रेंज ट्रैवल कर रहे हैं तो बात अलग है, जनरली ज़रूरत नहीं पड़ेगा। अब वही समझिए, मेरा, मेरा, मेरा मेन आइडिया वही है कि मेन चार्जर जो है, जो आपका सबसे मेन काम कर रहा है, एसी टू डीसी कर रहा है सबसे हाई कैपेसिटी पे, वो तो आपका मोटर ड्राइवर है, उसी को उल्टा यूज़ करो। और मोटर ड्राइवर के लिए आपने तो कूलिंग भी दी जाती है, तो हाँ बात सही, इलेक्ट्रिकल कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ जाएगा लेकिन पॉसिबल हो जाएगा, और रेंज बढ़ जाएगा तो फ़ायदा ही फ़ायदा है।
तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन CCS2 के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा हो, कुछ सीखने को मिला हो, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक कर दे तो उससे शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।